एलो एवरिवन स्वाधत आपका आज के इस बेतरिन से वीडियो में तो आज के इस वीडियो में आप थमनल देखके समझ गए होगे हम फ्रेडो के 10 इंच डीवीची सबूफर के बारे में बात करने वाले इससे पहले के वीडियो में उनने फ्रेडो काई 8 इंच का समझ गए टेस्ट किया था लेकिन ओ समझ अपना सिंगल वूइस्कुल और डियूल मेगनेट में था ओ वीडियो भी आपको अपने चैनल पे देखने को मिल जाएगा आज के सीडियो में हम जो पर्टिकुलर बात करने वाले हैं एक तो हम फ्रेडो के सबूफर का पुरा रिवियू करके देखेगे कि डिवी सी सबूफर है तो कितना अच्छा इसका आवाजे आउट उठे पंचे वगेरा और दूसरी एक बात हम यह जानने वाले हैं कि होम ज्यादा तर फ्रेडो के सबूफर जा तक मैंने देखा हैं लोग गर में यूज करने के लिए सबसे ज्यादा यूज करते हैं कार में बहुत ही कम आपको देखने को मिलेगा प्रेडो का सबूफर तो गर के लिए अगर ले रहे हो तो जाइट सी बात है जिसके पास एंप्लिफायर नहीं है और जो अपने सब्सक्रेबर हो सबसे पहले एक दिमाग में बाट लाएगहे कई क्या बेंस्ट्व इंप्रिफार पर चल पाएगा तो आज के सबसे इस वेडियो में हम यह भी देखने वाले थक्या एक वॉनसिप्वाट पर इसको चलाना में और सभी होगा यह नाई तो आपने देखा गए इसका पूरा लुक अब बात आती है कि डिवी सी सब बूफर और एक यह अपना नॉर्मल सब बूफर है जिसमें की सेम तरह का कौन यह आप यह बोल सकते हो फ्रेडों से भी अच्छी कुलेटी का कौन का यूस किया हो यह टेन इंच का ही सब बूफर है अपना लेकिन यह सिंगल ओइसकोल सब 120 mm मेगनेट है डिवी सब बूफर में क्या होता है आपको डिवल कनेक्टर देखने को मिल जाते है और इसमें आपको सिंगल कनेक्टर देखने को मिलेगा तो यह दोनों फर्क होता है अब इन दोनों में से अगर आप पर्चेस करे हो तो आपको कौन सा लेना चाहिए और लेना है तो आपको दोनों ओप्शन मिलते हैं डीवी सी ले या फिर सिंगल वोई स्कुल्ड के कुछ फीचियर आपको मैं जल्दी से बता देता हूं तो इसमें सबसे पहले अपना मेंगनेट साइज की बात करते हैं तो इसमें 120 mm का ड्यूल मेंगनेट लगा हुआ है इंजर म पावर है का जो लिवी वोई स्कुल्ड है याने कि दो वोई स्कुल्ड होती है जो कि 4 ohms प्लस 4 ohms इंपिडेंस पे वर्क करती है इसकी रेजोनन्स फ्रिक्वांसी 27 अट्स मेंशन है अकिकत में हम देखेगे कि कि इतना लोज तत यह जा सकता है इसमें 27 नट्स याने कि इसले आप जा रहा है तो आपको जो वो और चेस थंपिंग वाली बैस है ना वह देखने को मिलेगी मतलब जो लगता है ना कि सीने में बैस लग रही है उस टाइप की बैस मिल सकती है उतना सम्भूफर आपका लोज जा रहा है और आपका इनख्लोजर वगेरा उसी फ्रिक 1899 का है और जो फ्रेडों का है नोर्मल डबल मेंगनेट सिंगल हो इसको सब उफर है वो 1799 का है यानि कि जाहिड सी बात है लोग कुछ पेसों के लिए दीवीजी सब उफर ही पर्चेस कर लेगे कोई भी यह पर्चेस नहीं करेगा और इसका सिंगल मेंगनेट है देखिए यह अपना 1599 का है यानि कि 1600 रुपय का और सिंगल मेंगनेट है 120 mm का तो चलिए गाइस अब हम जानेगे कि दीवीजी सब उफर का एक्च्वल में क्या य से होते हैं मन के चलिए आपका यह एंप्लिफायर 4 ohms पे 150 watt आउटपुट कर रहा है तो यही एंप्लिफायर अगर आप इसको 2 ohms पे चलाओगे तो यह नेरभाई 200 से 300 watt का आउटपुट देगा आपको इसी एंप्लिफायर को अगर आप 8 ohms पे चलाओगे तो आपका जो आ 20 सबूफर का यूज़ी यही होता है कि इन दोनों voice quality एल्ग से आप इसके connection करके आप ओंस को अपने इसाब से बढ़ा सकते हो और कम भी कर सकते हो बढ़ाने का कोई मतलब नहीं रहता है क्योंकि जितना ohms कम होगा उतना ही आपका सबूफर ज्यादा आउटपुट के साथ ब अगर ज्यादा लोट दालोगे तो ज्यादा ओट निकल के देगा लेकिन घर में यूज होने वाले जो मोस्केट वाले एंप्लिफायर हो गए बाद में जो यह बेस्ट्यूम एंप्लिफार होगे यह सारे फोर ओंस पे ही स्टेबल होते है या उससे उपर के लोट पे स्टे के कनेक्शन किस प्रकार से होते है चली हम जानते है यह अपना मल्टीमिटर आ रहे है जिसको कि मैंने 200 ओंस के सेट कर रहा है यह देखे इसमें थोड़ी टेक्निकल खामे है यानि के फोर ओंस के लोट को यह 6 दिखाएगा 6 को यह 8 दिखाएगा केने का मतलब यह ज्यादा लोट दिखाएगा तो चलिए इसको हम टेस्ट करते हैं तो यह देखे 6.1 एप प्रोक्स 6 ओं दिखा रहा है तो केने का मतलब यह फोर ओंस का वह इसको यह हो गया इंटर इमेंशन भी इसी तरह से हम दूसरे को टेस्ट करते तो यह देखिए CMEC प्रकार से 4.2 यानि की 4 ओंस यह दिखा रहा है अब इसके कनेक्शन लो तरह से होते ज्यादा तर 90% डीवीसी सबूफर लोग जो जान के लेते जिसको नोलेड होती हो इस प्रकार से कनेक्शन करते हों मैं दिखाता हूँ आपको ओं क्या करेगे इसके नेगेटिव को इस नेगेटिव के साथ मिला देगे बाद में जो इसका पोजिटिव वाला वायर है इस पोजिटिव वायर को इसके साथ मिला देगे इस प्रकार से अब इससे फर्क क्या पड़ा जो एंपिफार के वायर होगे वो किसी दोमेन दे देगे इससे फर्क क्या पड़ा चलिए हम जानते हैं तो देखिए अब हमने इसका impedance चेक करते है तो देखिए यह 4.2 ohms दिखा रहा है यानि कि 2.2 ohms पे आ चुका है जो हमारा 4 ohms टा सब वूफर था यह अपना 2 ohms पे आ चुका है अब इससे क्या फाइदा हुआ जब हम normal connection कर रहे थे यानि कि single ohms सब वूफर के positive negative को amplifier में दे रहे थे तो 4 ohms का load की वज़े से अपना amplifier मान के चलिए 2 ohms पे stable है तो यह 150 ohms इसको दे रहा था अब यह 2 ohms टा load इसको डालेगा अगर हम इस तरह से connection करके करेगे तो यह dice out rms इसको दे पाएगा हाला कि इसकी capacity नहीं है लेकिन हम example की तोर पे समझ रहे है अब कई लोग होते है जो by mistake या फिर कुछ amplifier बहुत ही rare amplifier ऐसे होते है जिसको 4 ohms के load से ज्यादा load पे चलाना होता है सब वूफर के लिए तो वो लोग किस प्रकार से connection करेगे इसके positive को इसके negative में दे देगा है इस connection को आप इस तरह से भी कर सकते हो इधर से positive इधर से negative अब हम इन दोनों और आपके जो amplifier के वायल लगेगे positive इधर और negative इधर तो चलिए इस प्रकार से हम टेस्ट करके देखते है कितना आपको मिल रहा है तो देखिए एप्रोक्स 9.8 याने कि यह एप्रोक्स 8 ओम पे आ चुका है 7.7 7.8 ओम पे आ चुका है जो कि 4 ओम से बढ़के काफी ज्यादा हो गया अब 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 अपना यह setup इधर पूरा किया हुआ मैं आपको दिखाता हू तो देखिए गई जी अपना पूरा setup किया हु मैं आपको इस बेस्ट्यू इंपिफार को SMPS से चला के दिखाता हू लेकिन अभी new power supply हमने बनाया है तो उसका यूज करके हम इसको run करेंगे यह देखिए अभी इस पे कितना वोल्ट आ रहा है 16 वोल्ट बन पा रहे है यह देखिए 15.9 16 वोल्ट लेकिन यह जो हमने तो यह हमने जो पूरा पावर सप्लाइब बनाया है वह बूती कम पेसों में और पूराने UPS और पूराने UPS का यूज करके बनाया हुआ है और यह जो 16 वोल्ट है अगर आप SMPS यूज कर रहे हो तो आपको 16 वोल्ट नहीं देना है यह फिलाल ट्रांस्पोमर बेज एक पावर सप् इसमें केमने केपेसिटर का यूज किया हुए उस वज़े से 16 वोल्ट दिखा रहा है तो देखिए बिल्कूल परफेक्ट लिए रन कर रहा है तो चलिए अब हम सब वूफर के लिए स्पिकर वायर हो दो तो इसको हम सब वूफर में लगा देगे तो चलिए कनेक्शन करके ह हम इसकी साउंड टेस्टिंग देखते हैं आपको अभी जो साउंड आ रहा है जिए उसको आपको थोड़ा आवट करना है अपना दोनों बिल्स्यों विम्प्रिफार के कैपिनेट और पावर सप्ले के कैपिनेट में जो फेन चल रहा है उसका साउंड है तो देखिए कनेक हुआ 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 है आप यह टेन यह एक टॉम्स लोड़ पर चल रहा है पूर्टी सेकन्द का संग प्लेयाँ ने फूल ओडियो में किया है अब हम इसको बेस में सिफ चलाते है यानि कि अपने बेस्टी मेंप्रिफार में से ये फूल पे इसको हम बेस्ट पे करते हैं, वोल्यूम अभी मेट से, फ्रिक्वांसी भी मेट से, अब फ्रिक्वांसी को हम थोड़ा कम कर देगे, अब हम टेस्ट करते हैं साउंड को लेटी तो गाइज आपने देखी अभी इसकी टेस्टिंग एट ओंस लोट पे अब हम इसको टू ओंस पे कर देते हैं जो कि मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करता अगर आपके पास एक बेस्ट्यूब एंप्लिफायर है तो इस कनेक्शन में क्या होता है दोनों के नेगेटिव को एक साथ मिला जाता है और दोनों के पोजेटिव को एक साथ मिला जाता है अब हम भी से सेम तरीके से सेंपल प्ले करेंगे 40 सेकंड सब से पहले हम फूल ओडियो उसके बाद सीप बेस कर दो कर दो कर कर दो कर दो कि अपना टेन इंच का इंटी ओजर है जिसका जिसमें कि मैं पायोनेर का टेन इंच डिवीजी सबूपर बहुत अच्छे तरीके से चलाता हूँ जो कि यह 18 mm MDF में बना हुआ और यह पूरा ही इंक्लोजर टाइप डिजाइन है तो चलिए इसमें हम अपने अप्रेटो के सबूपर को लगा के टेस्ट करते है इसको अब में टू ओम स्लोट पे यानि कि इसकी मैक्सिमम के पेसिटी पे लगा के टेस्ट करते वाला हूँ तो चलिए गाइस इनक्लोजर पूरा रेडी है और सब वो फरक मेंने माउंट कर दिया है कनेक्शन इटर हो गया है और अभी यह टू ओम स्लोट पे चल रहा है यानि कि इसकी मैक्सिमम के पेसिटी पे अब हम इसकी साउंड टेस्टिंग का सेंपल प्ले करके देखते है ता आधे बहा है औरК बार यानि का समय का सेंप्रयाँ करेंग बिंट करेंट में कर दो बारिक लाद, पिरिश़त व Snow तो आज के इस वीडियो में हम नगाइज ये तीन बाते सिखी कि किस प्रकार से फ्रेडो के सबूफर का पर्पूमंस रहता है डिवीजी 10 इन सबूफर का क्या आपको इसको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए दूसरी बात हमने जाने कि मेस्टु बेम के साथ डिवीजी पर कोई भी हो उसके connection किस प्रकार से होते हैं और उसका purpose क्या होता है तो यही था गयाज आज का वीडियो अगर आप इन दोनों को purchase करना चाहते हैं तो WhatsApp के टालोग की link description में वहां से आप इसको purchase कर सकते है बेस्टिक में भीपार जो हम 1350 का sell कर रहेते हैं उसको price कम करके 1300 क्या सकते हो और इस अंदर को लेटी में आपको देखने को मिन्स आए प्रोड़क्त दूसरी एक बात की गाईज हमने एक WhatsApp ग्रूप create किया है जिसमें कि मैं अपने प्रोजेक्ट आइडिया आपके शेर करता हूँ आप अपने प्रोजेक्ट आइडिया या फिर कोई नही आ प्रोजेक्ट या कुछ वर्क जो मैं योटूब पे नहीं डालता हूँ यान कि वीडियो नहीं बनाता हूँ उसको मैं वहाँ शेर करता हूँ तो उसको आप जोइन करना चाते हैं तो डिस्क्रिप्शन में या WhatsApp ग्रूप के भी लिंक हैं वहाँ से आप जोइन कर सकते हो